Hello students, welcome to Blossom Online Education. So we have to start exercise 1.5 okay in this lecture. So let's start. So now finally we have to read operations on real numbers. Okay, operations क्या plus minus into and divide ये सारे ऑपरेशंस हमें रैशनल नंबर पे देखना है। तो बिफोर we start यहाँ पे हम लोग कुछ चीज़ें रिवाइज कर लेते हैं। पैराग्राफ को मैं रीड कर देता हूँ आप लोगों के लिए, इससे आपको समझ में आ जाएगा। You have learned in earlier classes that rational numbers satisfy commutative, associative and distributive laws for addition, multiplication. हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखा था जो रैशनल नंबर होते हैं वो क्या करते हैं, ये प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करते हैं, कम्यूटेटिव, एसोसिएटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज किसके लिए, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के लिए। Moreover if we add, subtract, multiply और divide except by zero, okay, zero से नहीं डिवाइड करना है रैशनल नंबर को, two rational numbers we will get number that is a rational number, that is rational numbers are close with respect to addition, subtraction, multiplication, division. क्या बोल रहा है कि हम लोगों ने ये भी देखा था कि अगर हम कोई भी दो रैशनल नंबर को ऐड करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो हमें उन्हें सॉल्व करने पर भी क्या मिलेगा, एक रैशनल नंबर मिलेगा। इससे हमने क्या देखा था कि जो रैशनल नंबर्स होते हैं वो क्लोज्ड होते हैं under addition, subtraction, multiplication and division. और इससे हमें क्या मिला, it turns out that irrational numbers also satisfy the commutative, associative and distributive laws. जो इरेशनल नंबर होते हैं वो भी commutative, associative, distributive laws satisfy करते हैं एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के लिए। However sum, difference and quotients, मतलब सम मतलब एडिशन, सब्ट्रैक्शन और उनका डिवीज़न, है ना, क्या हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, मतलब चांसेस है या तो इरेशनल भी होगा या तो नहीं भी होगा, ऐसा। अब यहाँ पे देखो कुछ एग्जांपल्स देके रखे हैं इरेशनल के, उसे सॉल्व करना है हमें। क्या देके रखा है, root six plus minus root six. तो पहले इन दोनों से साइन को सॉल्व कर लेंगे, प्लस माइनस माइनस, तो root six minus root six कितना हो जाएगा, ज़ीरो। फिर यहाँ पे भी ज़ीरो, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, root three into root three. तो रूट थ्री का मतलब तो आपको पता ही होगा, थ्री की power one by two into three की पावर वन बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा। हम लोगों ने एक्सपोनेंट की प्रॉपर्टी पढ़ी है, जब बेस सेम हो तो बेस सेम मतलब एज इट इज़ रखते हैं और पावर्स को ऐड कर देते हैं। तो one by two plus one by two कितना हो जाएगा, वन। तो इन दोनों को प्रोडक्ट करेंगे तो कितना मिल जाएगा, वन। रूट सेवनटीन अपॉन में रूट सेवनटीन कितना हो जाएगा, वन। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ऑपरेशंस ऐसे सॉल्व होंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे।
देखिए यहाँ पर लास्ट में कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, इसमें हम लोगों को एक नई चीज़ भी सीखना है, तो वो मैं आप लोग को बताऊंगा। पहले दिया है सेवन रूट फाइव की हमें वैल्यू पता करना है। तो देखो हम लोगों को पता है कि रूट फाइव तो क्या है, एक इरेशनल नंबर है, तो रूट फाइव की वैल्यू हम लोग जानते हैं। अगर हम रूट फाइव में इधर भी सेवन से मल्टीप्लाई कर दें और इधर भी सेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो हम लोग को क्या मिल जाएगा, सेवन रूट फाइव की वैल्यू मिल जाएगी। ऐसे आपको पता करना था। फिर यहाँ पर इसकी बात करें, ये भी आप लोग इजीली पता कर सकते हैं और ये भी पता कर सकते हैं। बात करते हैं इस नंबर की, सेवन अपॉन में रूट फाइव। ओके, देखिए अब क्या होता है, जो सेवन अपॉन में रूट फाइव है ना, इसको आप सॉल्व तो कर सकते हैं, लेकिन देखिए अगर मैं बोलूँ सेवन को एक ऐसे नंबर से डिवाइड करना है, टू पॉइंट इसके बाद एक जो नंबर आ रहा है, क्योंकि रूट फाइव तो क्या है, इरेशनल है, तो इसकी तो वैल्यू आपको पता ही नहीं है, तो आप इसे डिवाइड कैसे करोगे। तो इस केस में क्या होगा, हम लोग ऐसे तो डिवाइड नहीं कर सकते हैं, तो हम लोगों को क्या करना होगा, जो इसका डेनोमिनेटर है उसको एक रैशनल नंबर बना लेना होगा। तो डेनोमिनेटर को रैशनल नंबर बनाना या कभी-कभी न्यूमरेटर को भी बनाना पड़ता है, ये कंडीशन के अकॉर्डिंग वेरी करता है। तो फिलहाल तो हमें डेनोमिनेटर को बनाना है। तो ये जो मैं बोल रहा हूँ डेनोमिनेटर को रैशनल नंबर बनाना, इसी को बोलते हैं रैशनलाइजेशन। क्या बोलते हैं, रैशनलाइजेशन। ओके, इसको रैशनलाइजेशन बोलते हैं, मतलब डेनोमिनेटर को रैशनल नंबर बनाना है। तो हम लोगों ने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि किसी भी रैशनल नंबर का मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होता है, तो वो होता है वन। मतलब वन एक ऐसा नंबर है जिसको किसी भी रैशनल नंबर से मल्टीप्लाई कर देते तो उसकी आइडेंटिटी चेंज नहीं होती है। तो यहाँ पे भी हमें क्या करना है, इन नंबर्स को वन से ही मल्टीप्लाई करना है, लेकिन हमें वन डायरेक्टली नहीं लिखना है, इसको किसी अदर फॉर्म में लिखना है। ठीक है बच्चों, तो देखो हम लोग शुरू करते हैं। तो सेवन और रूट फाइव ये हम लोगों को दिया हुआ है। अब मैंने क्या किया, मुझे तो किसे रैशनलाइज करना है, डेनोमिनेटर को, इसे रैशनलाइज करना है, तो मैं इसी को ध्यान रख के नंबर भी डिसाइड करूँगा। तो रूट फाइव में किससे मल्टीप्लाई करें कि रूट फाइव क्या हो जाए, एक रैशनल नंबर बन जाए। तो मेरे दिमाग में क्या आया कि अगर मैं रूट फाइव को रूट फाइव से ही मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्या हो जाएगा, ये रैशनल नंबर बन जाएगा। अब क्या होगा, अगर मैंने सिर्फ एक रूट से फाइव से मल्टीप्लाई किया तो, तो ये पूरा नंबर ही चेंज हो जाएगा। तो मैंने क्या किया, इसको ऊपर भी रूट फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो ये जो मैंने लिखा है रूट फाइव अपॉन में रूट फाइव। ये क्या लिखा है बच्चों, ये वन लिखा है। तो देखो मैंने वन से ही मल्टीप्लाई किया but in a different way. तो ऐसे ही आपको रैशनलाइज करना है, ठीक है। अब इसका वैल्यू फाइनली लिखते हैं हम लोग। तो देखो ये तो हो जाएगा सेवन रूट फाइव और ये फाइव फाइव कितना हो गया, root five into root five, five हो गया। अब बस आप ऊपर वाले नंबर का वैल्यू पहले वाले एग्जाम्पल में निकाल ही चुके हो, उसको इससे डिवाइड कर देना, आ जाएगा। समझ में आया? मतलब ऐसा करना आप, क्योंकि आपका डिनोमिनेटर क्या है, एक रैशनल नंबर है, तो मतलब एक इंटीजर है ऐसा बोल सकते हो, तो आप इसे ऊपर वाले नंबर से ईजिली डिवाइड कर सकते हो। लेकिन जो पहला वाला केस था उस केस में आप इसे डिवाइड नहीं कर सकते थे। ओके, अब इसका वैल्यू निकालोगे तो आपका ऐसा कुछ वैल्यू आ जाएगा। समझ में आया आपको? अगला एग्जाम्पल था, हमें रूट टू में कितना ऐड करना है, ट्वेंटी वन। तो रूट टू की वैल्यू आपको पता है, उसको लिख लीजिए कुछ पॉइंट्स तक, डेसिमल के कुछ पॉइंट्स तक, उसके बाद ऐसे डॉट डॉट से रिप्रेजेंट कर दीजिए। इसमें ट्वेंटी वन ऐड करना है तो रूट टू की वैल्यू वन पॉइंट फोर one four होती है, इसके बाद भी चलते जाती है। इसमें हमें क्या ऐड करना है, ट्वेंटी वन ऐड करना है, तो ये हो जाएगा twenty two point four one four, ऐसे चलते जाएगा। फिर पाई में से कितना माइनस कर देना है, टू माइनस कर देना। पाई की वैल्यू क्या होती है, थ्री पॉइंट वन फोर, ऐसे चलते जाएगा। इसमें से माइनस कर देना है टू, तो कितना हो जाएगा वन पॉइंट वन फोर, और ये ऐसे चलते जाएगा। समझ में आया? So this is how you have to solve the operations on real numbers. बढ़ते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ। अब यहाँ पे आपको बोला है इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, तो इस क्वेश्चन को देखिए सॉल्व कैसे करेंगे। पहले हम लोगों ने देखा ये रूट टू है, ये रूट टू है, ये रूट थ्री है, ये रूट थ्री है, तो हम लोग root two two root two वाले नंबर को एक तरफ लिख लेते हैं। ओके, अब देखो यहाँ पर, तो पहले मैंने टू रूट टू और रूट टू इन दोनों को साथ में ले लिया है, फिर इन दोनों को साथ में ले लिया है, ठीक है। अब लेने के बाद आपको कॉमन ले लेना है जो दोनों में कॉमन हो। तो देखो इन दोनों में क्या कॉमन है, रूट टू, रूट टू दोनों से कॉमन लिया, बचा क्या टू प्लस वन। फिर इन दोनों में क्या कॉमन है, root three, root three common लिया, बचा क्या फाइव माइनस थ्री। तो अब इसे सॉल्व कर लेना है, टू प्लस थ्री कितना, टू प्लस वन कितना होता है थ्री, और फाइव माइनस थ्री कितना होता है टू। तो आपका आंसर क्या आ गया, three root two plus two root three, final answer. Okay, ऐसे आप लोग को सॉल्व करना था। फिर बात करते हैं किसकी, मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन करना है, इजी सा क्वेश्चन है। सिक्स रूट फाइव को मल्टीप्लाई करना है टू रूट फाइव से।
Sorry six root five into two root five. अब क्या करना है, रूट वाले नंबर को रूट से मल्टीप्लाई कर देते हैं और जो विदाउट रूट है उसको उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो सिक्स टू ज़ा कितना हो गया ट्वेल्व, और root five into root five कितना हो जाएगा फाइव। सो ट्वेल्व फाइव ज़ा कितना होता है sixty. This is your answer. ऐसे आपको सॉल्व करना है। अब यहाँ पे आपको डिवाइड करना है तो डिवाइड कर देंगे। डिवाइड कैसे कर देंगे, सॉरी यहाँ पे मैंने लिख दिया एट रूट फिफ्टीन। अब एट रूट फिफ्टीन की मैं बात करूँ तो इसे मैं ऐसा लिख सकता हूँ, इस रूट फिफ्टीन को हम लोगों ने देखा तो हम लोग ऐसा लिख सकते हैं फाइव इंटू रूट थ्री। अभी रूट फिफ्टीन ही लिखा है, इसको किससे डिवाइड करना है टू इंटू रूट थ्री। तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा और टू से ये एट कितने टाइम में हो जाएगा फोर टाइम में, तो फोर रूट फाइव। ऐसे आपको सॉल्व करना है। समझ में आया? इजी इजी क्वेश्चन है, बहुत जल्दी बन जाएंगे। तो एग्जाम्पल्स आप लोग सारे ट्राई कर लेना। अब फाइनली हम लोग कंक्लूजन देखते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या फैक्ट्स देखे। पहला पहला फैक्ट ये है कि द सम और difference of a rational number and an irrational number is irrational. मतलब अगर हमें एक रैश अगर हम एक रैशनल नंबर में इरेशनल नंबर ऐड कर रहे हैं या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, हमेशा इरेशनल होगा। सेकंड, आप लोग देख सकते हैं हम लोगों ने जो एग्जांपल लिया था पाई की वैल्यू में से हमने कितना टू सब्ट्रैक्ट किया था, फिर ट्वेंटी वन को ऐड किया था रूट टू में, तो बेसिकली एक क्या था रैशनल था, एक इरेशनल था, और आंसर हमेशा क्या आ रहा था, इरेशनल आ रहा था। नेक्स्ट है द प्रोडक्ट और quotient of a non-zero rational number with an irrational number is always irrational. अगर हम लोग बात करें प्रोडक्ट की बात करें, मतलब मल्टीप्लिकेशन किसका, एक रैशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर का, तो वो भी हमेशा क्या होगा, इरेशनल होगा। ठीक है, लास्ट में आ जाते हैं, लास्ट पॉइंट है third point, if we add subtract multiply और डिवाइड टू इरेशनल नंबर। अगर हम दो इरेशनल नंबर को ऐड करें, सब्ट्रैक्ट करें, मल्टीप्लाई करें और डिवाइड करें, तो जो उसका आंसर होगा ना वो क्या हो सकता है, रैशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी हो सकता है। तो यहाँ पे कोई ये थर्ड पॉइंट है, मतलब इससे यही पता चलता है कि ये रैशनल नंबर्स पे ऑपरेशन लगाने से हमें रैशनल नंबर भी मिल सकता है और इरेशनल नंबर भी मिल सकता है। ठीक है, सो अब ये वाला पार्ट देख लेते हैं हम लोग कि पार्ट मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। This is we have to see. अब we now turn our attention to the operations of taking square roots of real numbers. अब हम लोग को अपना मतलब हम लोग को क्या ध्यान देना है कि जो रियल नंबर्स है ना उनका हमें क्या लेना है, स्क्वायर रूट लेना है। तो अभी तक हम लोग क्या करते थे, मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, आप लोगों को एक लेक्चर ध्यान में हो कि मान लो ए स्क्वायर लिखा है तो ए स्क्वायर की वैल्यू आप लोग क्या बताते हैं, रूट से बाहर निकाल के ए। तो जब भी कोई नंबर रूट के बाहर आता है ना तो उसकी दो वैल्यू होती है, एक प्लस की वैल्यू होती है और एक माइनस की वैल्यू होती है। लेकिन अब तक हम सिर्फ प्लस की वैल्यू ही लेते थे, माइनस की वैल्यू नहीं लेते थे। ठीक है, अब इसको पढ़ते हैं आगे। Recall that if a is a natural number then root a equals to b. Okay, root a की कोई वैल्यू आई होगी जो कि है बी, और बी का अगर आप स्क्वायर कर दें, मतलब वही बोल रहा है, दोनों साइड हमने क्या किया था यहाँ से, अगर ये वाला आपको एक्सप्रेशन लाना है तो हमने क्या किया, दोनों साइड स्क्वायर कर दिया। स्क्वायर करेंगे इधर से रूट हट जाएगा और ये बी का स्क्वायर हो जाएगा, मतलब ऐसा। Okay, b square is equal to a, और बी क्या है, बड़ा है किससे, बी किससे बड़ा है आपका, ज़ीरो से बड़ा है। अब बी ज़ीरो से बड़ा क्यों है, क्योंकि हमने ए क्या लिया है, एक नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर क्या होता है, जो कि वन से स्टार्ट होते हैं, वन से स्टार्ट हो रहे हैं मतलब ज़ीरो से तो बड़े हैं, इसीलिए बी की वैल्यू भी क्या है, ज़ीरो से बड़ी है, क्योंकि ए किसके इक्वल है, रूट ए बी के इक्वल है, तो रूट ए की भी वैल्यू किससे बड़ी होगी, ज़ीरो से बड़ी होगी। ओके, अब the same definition can be extended for the positive real numbers, और यही डेफिनेशन को हम लोग क्या कर सकते हैं, पॉजिटिव रियल नंबर्स के लिए भी ले सकते हैं, क्योंकि अभी मैंने आपको बता दिया था कि रूट के बाहर कोई दो नंबर आता है तो हम लोग पॉजिटिव वैल्यू की ही बात करते हैं, तो अभी भी हम लोग पॉजिटिव वैल्यू की ही बात कर रहे हैं। Let a is greater than zero be a real number, है ना, एक ए क्या है, एक रियल नंबर है जो कि क्या है, ज़ीरो से बड़ा है। Then root a is equal to b, okay, और बी स्क्वायर की वैल्यू ये हो जाएगी और बी ज़ीरो से बड़ा होगा, है ना, ये इस कंडीशन की वजह से ये लिखा जा रहा है। ओके, तो ये ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, in section 1.2 we saw that to represent root n for any positive integer n, ये याद होगा हम लोगों ने देखा था कि रूट एन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे अगर आपको कोई पॉजिटिव इंटीजर दे के रखा है एन, उसकी हेल्प से। ओके, ये हम लोग देख चुके हैं। अब हम लोग क्या देखेंगे इस लेक्चर में, we now show we now show how to find root x for any given positive real numbers x geometrically. For example, let us find it for x is equal to 3.15, that is we find three point रूट थ्री के अंदर थ्री पॉइंट फाइव। ज्योमेट्रिकली हमें ये पता करना है कि थ्री पॉइंट फाइव कहाँ होगा। ओके, तो देखो सबसे पहले हमने क्या किया, हम लोगों को ये पता करना है, ये ध्यान रखिएगा आप लोग, x की वैल्यू हमें क्या दे के रखी है थ्री पॉइंट फाइव। तो पहले हमने एक वैल्यू, एक लाइन ड्रॉ की है जो कि क्या है थ्री पॉइंट फाइव यूनिट्स की है। तो इसको ड्रॉ करने के बाद मान लो वो लाइन ए से बी पॉइंट तक गई है। ओके, अब इसको ड्रॉ करने के बाद आपको अगला स्टेप क्या करना है, अगला स्टेप आपको करना है बी से लेकर सी तक की एक लाइन ड्रॉ करना है जिसकी, जिसकी लेंथ कितनी हो जानी चाहिए, वन यूनिट इसकी लेंथ होना चाहिए। ओके, तो ये ड्रॉ कर दिया। अब आगे स्टेप्स हम लोग पढ़ते जाते हैं ताकि आप लोग को अच्छे से क्लियर होते जाए। अभी तक हम लोगों ने क्या क्या किया वो हम लोग देख लेते हैं। Mark the distance three point five units हमने मार्क कर लिए। Okay, from a fix point, एक फिक्स पॉइंट से ए से मार्क किए on a given line to obtain a point B. B point हमें मिल गया है। Okay, such that three A B is equal to three point five. Okay, हमने ए बी को ऐसे ड्रॉ किया जिसकी लेंथ कितनी है थ्री पॉइंट फाइव यूनिट्स, जैसा कि हमें फिगर वन पॉइंट वन फाइव में दिख रहा है। अब फ्रॉम बी, मतलब पॉइंट बी से हमें क्या करना है, एक डिस्टेंस मार्क करना है जो कि कितने यूनिट की होगी, वन यूनिट की होगी। Okay, and mark the new point C, और वन यूनिट डिस्टेंस जहाँ पे ओवर हो जाती है वो एक नया पॉइंट मिल जाएगा जो कि हो जाएगा C. Find the mid point of A and C, A और सी का मिड पॉइंट पता करना है। तो ए और सी का मिड पॉइंट कैसे पता करेंगे, तो ए से सी तक का डिस्टेंस हमें पता करना होगा, तो थ्री पॉइंट फाइव प्लस वन ये निकाल लेना है और इसको किससे डिवाइड कर देंगे, टू से। तो ये कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फाइव को मुझे डिवाइड करना है टू से, तो फोर पॉइंट फाइव को मैं टू से डिवाइड करता हूँ, ये जाएगा टू टू ज़ा फोर, फिर डेसिमल का डेसिमल लगाया, फिर ये कितने टाइम में गया, फिर ये गया टू टाइम्स में। ओके, एक सेकेंड, फिर इसको आगे सॉल्व कर लेना है फोर पॉइंट फाइव को। हम्म, आ, ये टू टाइम्स में चले गया, कितना बचा यहाँ पे फोर, फिर वन आया, फिर हम लोग ने डेसिमल लगा के रखा है तो हम लोगों ने ज़ीरो उतारा, तो कितने जाए कितने टाइम में जाएगा, इतने टाइम में टू पॉइंट टू फाइव। तो अब हमें इस इसको मीट पॉइंट बना के यहाँ पे लिख देना है। तो जो आपका ये ओ है इसका डिस्टेंस कितना है टू पॉइंट टू फाइव है और ये आपका मीट पॉइंट आ गया है। ओके, अभी तक हमने मीट पॉइंट निकाल लिया है। अब मीट पॉइंट निकालने के बाद हमें क्या करना है, ये देखिए मीट पॉइंट हमने निकाल लिया है ए सी का, और उस मीट पॉइंट को ओ से मार्क कर देना है। फिर एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है ओ को सेंटर मानना है और ओ से लेकर सी तक की डिस्टेंस को क्या मानना है, रेडियस मानना है। ये दोनों पॉइंट सेम है तो आप लोग कोई सा भी रेडियस ले सकते हैं। हम लोगों ने कुछ ये वाला ले लिया है, ये आपका रेडियस है। इसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर देना है। सेमी सर्कल ड्रॉ करने के बाद आपको क्या करना है, A draw a line perpendicular to A C. एक आपको लाइन ड्रॉ करना है जो कि परपेंडिकुलर हो ए सी के थ्रफ बी। ओके, बी से ड्रॉ करना है जो कि ए सी के परपेंडिकुलर हो। तो देखिए आप लोग यहाँ पर हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दी है। ओके, ड्रॉ करने के बाद फाइनली क्या है, जो कि सर्कल को कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है, पॉइंट डी पर। देन तो जो आपका ये जो है बी डी, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट थ्री पॉइंट फाइव। समझ में आया आपको? ऐसे हमें ये वाली वैल्यू निकालना है। मतलब आपको दे के रखा है कि एन दे के रखा है और आपको बोला रूट एन निकालो, तो आप ऐसे निकाल सकते हो। Okay, this is the value, और ज्योमेट्रिकली उसे ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। समझ में आया आपको? Okay, that's good. I think ये एग्जांपल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये सारी चीज़ें उसने आ, लगाया है अब आगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। ओके, यहाँ पे देखो, फिर यहाँ पे सेम अब आपको जो मतलब इसने प्रूव किया है एक वेरिएबल के थ्रू। हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में तो नंबर के थ्रू देखा था, यहाँ पे इसने एक वेरिएबल लिया है, एक्स लिया है, और एक्स की वैल्यू दे, मतलब एक्स लिया है तो यहाँ पे किसकी वैल्यू निकालना है हमें, रूट एक्स की। तो इसको उसने सॉल्व किया है। इन दोनों का मीट पॉइंट निकाला, देखो ये मीट पॉइंट हो गया। मीट पॉइंट निकालने के बाद अब क्या करेगा, उसने यहाँ से एक सेमी सर्कल भी ड्रॉ कर दिया, अब ये भी उसने एक परपेंडिकुलर भी ड्रॉ कर दिया है। ड्रॉ करने के बाद उसने क्या किया है, ओ सी, ओ डी और ओ ए की वैल्यू ली है, वो इस यूनिट में मतलब तीनों को इक्वेट किया है। फिर फाइनली ओ बी की वैल्यू निकाली है, देन पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करके उसने ये मतलब प्रूफ किया है कि जो बी डी है वो रूट एक्स होगा। ओके, मतलब ये प्रूफ आप लोग अच्छे से समझ लेना एक बार, अगर नहीं समझ में आता है तो फिर मैं समझा दूंगा, क्योंकि इस क्वेश्चन के थ्रू समझ में आ जाना चाहिए। जैसे यहाँ पे तो हमने क्या किया था, अगर हमें 3.5 ये दे के रखा है तो ये जो परपेंडिकुलर होगा ना, मतलब 3.5 दे के रखा है और हमें रूट थ्री पॉइंट फाइव को रिप्रेजेंट करना है ज्योमेट्रिकली, तो उसका ये कॉन्सेप्ट है।
ओके, और ये रूट, ये वैल्यू रूट थ्री पॉइंट फाइव ही कैसे होगी, वो कैसे पता करा, इसके थ्रू कि अगर आपको एक्स डिस्टेंस दे के रखी और ये डिस्टेंस आपको पता करना है तो ये डिस्टेंस कितनी होगी, रूट एक्स होगी। इसका प्रूफ आपको देखो यहाँ पर, इसको आप अच्छे से पढ़िएगा, ये आपको समझ में आ जाएगा कैसे निकाला है। ओके, फिर बात करते हैं इसको आपको किस पे रिप्रेजेंट करना है, नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। वो एग्जांपल आपको समझ में आ गया, ये प्रूफ आपको समझना है और उसके बाद देखना है कि इसको नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। अब यहाँ से पढ़ते हैं, just a second guys, where is it, okay यहाँ से पढ़ना है हमें। If you want to know the position of root x on the number line, अगर आपको रूट एक्स की पोजीशन पता करना है कहाँ पे, नंबर लाइन पे, then let us treat the line B C as the number line. तो बी सी को हमने क्या किया, नंबर लाइन ट्रीट किया है, जो कि बी सी का डिस्टेंस कितना था आप लोगों को याद होगा, वन यूनिट का था, as the number line, and B as zero, B को ज़ीरो माना है और सी वन, सी को वन माना है, so on. Draw an arc with centre B, हमें क्या करना है, बी को सेंटर मानना है और एक आर्क ड्रॉ करना है, और उस आर्क की रेडियस कितनी होगी, इतनी होगी। तो यहाँ से एक आर्क ड्रॉ करिएगा, तो वो आर्क जहाँ पे नंबर लाइन को इंटरसेक्ट करता है वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, रूट एक्स। तो उस ये नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना तो इजी है, आप इसके पीछे वाला जो डेरिवेशन है बस उसको अच्छे से समझ लीजिएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग के पास दो चीज़ें बता रहे हैं, कुछ प्रॉपर्टीज़ है वो हम लोगों को देखना है। क्या प्रॉपर्टीज़ है, आप लोग एक्सपोनेंट की प्रॉपर्टी ये आप लोग जानते होंगे। अगर ऐसा लिखा हमें रूट के अंदर ए बी लिखा है तो इसे मैं अलग-अलग लिख सकता हूँ, root A into root B. अभी मेरे पास आपको याद होगा रूट फिफ्टीन आया था तो मैंने इसे लिख दिया था root five into root three. फिर इसे भी ऐसा लिख सकते हैं। ओके, सो ये प्रॉपर्टी हो गई है, आप लोग को रिमेंबर रखना है। उसके अलावा ये प्रॉपर्टीज़ हो गई है, ये प्रॉपर्टी आप लोग को लर्न भी कर लेना है। ओके, अब देखो ये तो एक फार्मूला है, आप लोग जानते भी होंगे, ए प्लस बी और ए माइनस बी, इसका रिजल्ट आता था A square minus B square. अब यहाँ पे क्या ले लिया है, रूट ले लिया है, root A plus root B root A minus root B. तो इसका स्क्वायर में आता था जब ये रूट में नहीं होता था, अब ये रूट में है तो इसका आंसर कितना आ रहा है, नॉर्मल आ रहा है, स्क्वायर में नहीं आ रहा है। तो ये सारे फार्मूलेज हैं जो आपको लर्न कर लेना है। अगला फार्मूला है root A plus B root A minus B, तो ए स्क्वायर माइनस बी, समझ में आ रहा है।
अगला है a root a plus root b into root c plus root d, तो इसका एक्सपांशन ऐसा हो जाएगा। फिर root a plus root b का होल स्क्वायर, तो a plus two root a b plus b. समझ में आया? अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, अब आप लोगों को ये सॉल्व करना है, है ना। ये मैं नहीं सॉल्व करा रहा हूँ, जो पिछले मैंने कुछ फॉर्मूले अभी बताए जो आपको लर्न करना है वो फॉर्मूले को यहाँ पे अप्लाई करना है। अगर आपको नहीं आता है तो यहाँ से आप लोग आंसर को समझिएगा और फिर सॉल्व करिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अब देखो यहाँ पर बस इस सेशन में, मतलब इस लेक्चर में हम लोग को इतना ही दिखता था, देखना था। अब चीज़ें रिपीट हो रही है। अब आपको क्या करना है, वही वन अपॉन में रूट टू है, इसके डिनोमिनेटर को क्या कर देना है, रैशनलाइज कर देना है। मैंने आपको बता दिया रैशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है, है ना। बस आपको ऐसे सॉल्व करना है। इसे कैसे सॉल्व किया ये सारी स्टेप्स भी मैं आपको समझा चुका हूँ। यहाँ पर भी आपको डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना है, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन है तो ये सारे आपको सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ पे मैं बता दूँ, यहाँ पे आपको सिर्फ रूट थ्री से नहीं मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पे आपका डिनोमिनेटर क्या है, टू प्लस रूट थ्री। तो अब इसको आपको क्या करना है, रैशनलाइज करना है। तो इसका एक स्पेशल तरीका है, आप देखना एग्जाम्पल को समझना है कि यहाँ पे ये लोग किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसी नंबर से नहीं मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं टू माइनस रूट थ्री से। ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसका एक मैं आप लोग को तरीका बताता हूँ। आप दोनों तरीके से ट्राई करना, आप टू प्लस रूट थ्री से भी मल्टीप्लाई करके देखना पहले, और टू माइनस रूट थ्री से भी मल्टीप्लाई करके देखना, आपको ऑटोमेटिक खुद से समझ में आ जाएगा कि इसी से मल्टीप्लाई करोगे तो जो नीचे वाला नंबर है वो रैशनल नंबर नहीं बनेगा, और इससे मल्टीप्लाई करोगे तो बनेगा। और आप लोग और खुद से ट्राई करके देखना, बाकी फिर हम लोग इसे समझेंगे एक्सरसाइज में, ऐसे एग्जाम्पल्स तो आएंगे ही। तो ऐसे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ये सारे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है। आप लोग चाहें तो उनका स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, सारे आप लोगों को सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलिए आज का हम लोग थ्योरी पार्ट ख़त्म करते हैं एक्सरसाइज 1.5 के लिए। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया हो। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक्सरसाइज 1.5 का एक्सप्लेनेशन देख लेंगे। देन आफ्टर हम लोग का लास्ट, अ, एक्सरसाइज का थ्योरी बचेगा, उसके बाद चैप्टर फर्स्ट फिनिश हो जाएगा। Then after we will just try to practice the more questions for this exercise. Okay, चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। Bye bye.